अगर हमें कहीं बाहर जाना हो और बाहर जाने के लिए हमने तैयारी पहले से कुछ भी नहीं कर रखी हो और जब साथ में हमारे बच्चे हो तो उनके खाने के लिए तो कुछ ना कुछ चाहिए ही। खाने में टेस्टी लगे और जल्दी बनने वाला नाश्ता हो तो चलिए जल्दी से शुरू करते हैं इस नाश्ते को बनाना। सबसे पहले हमें यहाँ पे एक कच्चा आलू लेना है और एक मीडियम साइज़ का हम प्याज लेंगे। इनको हम बड़े बड़े पीस में कट कर लेंगे। अब इन दोनों को हम एक मिक्सी जार के अंदर डालकर इनका हमें एक महीन सा पेस्ट बना के तैयार करना है। अगर आपको अदरक का फ्लेवर पसंद हो तो आप यहाँ पे वो भी ऐड कर सकते हो। पेस्ट हमारा बन के तैयार हो चुका है। इसे हम एक बड़े बर्तन में निकाल लेंगे। अब हमें आधी कटोरी सूजी लेनी है। इसे हम आलू प्याज के पेस्ट में मिला लेंगे। और सूखे मसालों में हम यहाँ पे आधा चम्मच कुटी हुई लाल मिर्च डालेंगे। स्वाद अनुसार नमक डाल देंगे। आधा चम्मच कच्चा जीरा डालेंगे। आधा चम्मच आमचूर पाउडर डालेंगे और आधा ही चम्मच हम यहाँ पे गरम मसाला डाल देंगे। अब ऊपर से हम हरा धनिया डाल देंगे। अगर आपके पास हरा धनिया नहीं है तो आप यहाँ पे कसूरी मेथी का भी यूज़ कर सकते हो। उससे भी खाने का टेस्ट बहुत ही अच्छा आएगा। तो फ्रेंड्स, मैं आपको याद दिला दूँ कि अगर आपको मेरी रेसिपी ज़रा सी भी पसंद आ रही हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। इन सभी को मिलाने के बाद हमने यहाँ पे आधी कटोरी सूजी का यूज़ किया है, इसीलिए हम यहाँ पे एक कटोरी पानी डाल देंगे। इससे ज़्यादा पानी का यूज़ हमें यहाँ पे नहीं करना है, इसे हम साइड में रखेंगे और गैस पर हम कढ़ाई रखेंगे। इसमें हम एक छोटा चम्मच तेल डालेंगे, चुटकी भर हींग डालेंगे और आधा चम्मच हम यहाँ पे राई डाल देंगे। अब हमने जो आलू सूजी का बैटर बनाया है वो डाल देंगे। तो यहाँ पे हम गैस की फ्लेम को मीडियम रखेंगे और मीडियम फ्लेम पर ही इसे हम लगातार चलाते रहेंगे। तो फ्रेंड्स, ये तो आपको पता ही होगा कि सूजी है वो पानी सोखती है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये बैटर हमारा धीरे धीरे गाढ़ा होने लगा है। इसे हम जब तक चलाएंगे तब तक कि ये डो की फॉर्म में नहीं आ जाता। आप यहाँ पे देख सकते हो कि ये काफ़ी थिक हो चुका है। इसी स्टेज पर हम गैस को बंद कर देंगे और इसे हम एक बड़ी थाली में निकाल कर इसे थोड़ी देर के लिए ठंडा होने के लिए साइड में रख देंगे। पाँच मिनट बाद हम यहाँ पे देखते हैं कि ये अच्छे से ठंडा हो चुका है। अब हाथों पे थोड़ा सा तेल लगाकर इसे हम अच्छे से मसल लेंगे और जिसे हम आटा लगाते हैं उस तरह से अच्छे से सेट कर लेंगे। ये बन के तैयार है। चलिए हम इसका नाश्ता बना लेते हैं। सबसे पहले हमें इस डो के दो भाग करने हैं और एक बड़ी सी लोई बना के हम तैयार कर लेंगे। किचन टॉप पे थोड़ा सा तेल लगा लेंगे। अब हमें यहाँ पे हल्के हाथों से बेलना है। आप चाहो तो इसे बेलने के लिए बेलन का यूज़ करें या फिर हल्के हल्के हाथों से इसे फैला भी सकते हो। हम या तो कटोरी या फिर ग्लास की हेल्प से इस तरह से छोटी छोटी पूड़ियाँ कट कर लेंगे। इन्हें बनाना बहुत ही आसान है, ये बहुत ही इजी से बनके तैयार हो जाती हैं। साइड का आटा हटाकर वापस हम एक लोई और बनाकर इसी तरह से सारी पूड़ी बनाकर रेडी कर लेंगे। चलिए अब इनको हम फ्राई करते हैं। उसके लिए पहले से तेल को गर्म होने के लिए रख दिया था। यहाँ पर हमें ध्यान रखना है कि गैस की फ्लेम को हम यहाँ पे हाई रखेंगे और हाई फ्लेम पर इन्हें उलटते पुलटते हुए अच्छे से क्रिस्पी होने देंगे। अगर आप गैस की फ्लेम को लो या मीडियम रखोगे तो आपकी पूड़ी है वो ऑयली हो जाएगी।
तो फ्रेंड्स, आप यहाँ पे देख सकते हैं कि पूड़ी है हमारी कितनी अच्छी फूल के तैयार हुई है और इनका कलर भी बहुत ही प्यारा आया है। इन्हें हम एक प्लेट में निकाल कर इसी तरह से बाकी की पूड़ी बना के भी रेडी कर लेंगे। तो फ्रेंड्स, आपने हर तरीके की पूड़ी खाई होगी, लेकिन क्या आपने इस तरह से पूड़ी कभी बना के खाई है? न तो आपने कभी खाई होगी और ना ही कभी बनाई होगी। ये नाश्ता जितना बनने में आसान है उतना ही खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है। ये हमारा सारा नाश्ता बनके तैयार हो चुका है। इसे आप बना के बच्चों की tiffin में रखो या फिर कहीं बाहर जाना हो तो इन्हें ले जा सकते हो। ये दो से तीन दिन तक ख़राब नहीं होती हैं। और अगर आप डो बनाकर दो या तीन दिन से फ्रिज में रखोगे तो वो भी ख़राब नहीं होगा। तो फ्रेंड्स, आप कब ट्राई कर रहे हो इस नाश्ते को मुझे कमेंट में ज़रूर बताएं। और अगर आपको आज की मेरी रेसिपी पसंद आई हो तो मेरे चैनल को लाइक करना, शेयर करना और सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ। Thank you for watching.